नमस्कार दोस्तों, jitesh ki baate channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे डाबर कंपनी के काफी फेमस प्रोडक्ट lal dant manjan के बारे में। देखिए डिटेल्स में इसका रिव्यू करेंगे, इसके फायदे, इसके नुकसान, कैसे आपको इसे यूज करना है, ingredients, प्राइस, पैकिंग और भी सब तरह की जानकारी इस वीडियो में दूंगा। तो अगर आप इस dabur lal dant manjan को यूज कर रहे हैं या फिर यूज करने की सोच रहे हैं, आप इसके बारे में पहले जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिए। तो चलिए फिर इसके रिव्यू की शुरुआत इसके प्राइस और पैकिंग के साथ करते हैं। देखिए इसका प्राइस तीस रुपए है, जो आपको पचपन ग्राम की बेहतरीन पैकिंग में देखने को मिलता है, जैसा कि आप वीडियो के स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और देखिए इसे आप जो भी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर होते हैं या फिर अपने नियर बाई डिपार्टमेंटल स्टोर से खरीद सकते हो, या फिर आप इसे ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। देखिए अगर आप इसे ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑनलाइन खरीदने की लिंक दी हुई है, जिसके जरिए आप इसे घर बैठे-बैठे भी मंगा सकते हैं। दोस्तों देखिए ये dabur lal dant manjan दांतों के लिए कितना असरदार है, कितना फायदेमंद है, ये जानने के लिए हमें इसमें डाले गए ingredients को पहले जानना होगा, तभी हम इस दंत मंजन के बारे में और भी अच्छे से जान पाएंगे। तो देखिए सबसे पहले इसमें 1.28 ग्राम पिपली है वो डाला गया है। दोस्तों देखिए पिपली दांतों को मजबूत करता है। दांतों में अगर आपके दर्द होता है, दर्द की समस्या रहती है तो उसको भी दूर करता है। दांतों की लगभग सभी समस्याओं को खत्म करने का दम भी पिपली रखता है। दूसरा इसमें है कपूर, जो कि पांच ग्राम है। दोस्तों देखिए कपूर भी दांतों के लिए काफी अच्छा रहता है। देखिए ये ना केवल एक एंटीसेप्टिक होता है, ये दांत दर्द की समस्या में, पायरिया, बैड ब्रीथ, इन सभी समस्याओं में भी कपूर काफी फायदेमंद होता है। दोस्तों अगले ingredients की बात करें तो इसमें है मरीच, जो कि 6.46 ग्राम है। देखिए ये भी ना सिर्फ दांत दर्द की समस्या में बल्कि माउथ अल्सर यानी मुंह के छालों को ठीक करने में ये बहुत फायदेमंद है। इसके अलावा इसमें है हरितकी 3.5 ग्राम। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा होता है दांतों की सफाई के लिए। दोस्तों इसके अलावा इसमें है लौंग 1.15 ग्राम। देखिए लौंग के फायदों के बारे में आप लोग सभी जानते होंगे। देखिए लौंग भी एक एंटीसेप्टिक है, ये बैक्टीरिया को खत्म करने में मदद करता है, ये कीटाणुओं से लड़ने में मदद करता है और साथ ही अगर मसूड़ों में सूजन की समस्या है तो उसको भी दूर करता है। अगले ingredients की बात करूं तो इसमें है पुदीना, जो कि 0.24 ग्राम है। दोस्तों देखिए पुदीना खराब सांस यानी सांसों की बदबू और दांत दर्द को रोकने में मदद करता है। देखिए इसमें ऐसे बेहतरीन गुण होते हैं जो लंबे समय तक आपको फ्रेश फील करवाते हैं। दोस्तों इसके अलावा इसमें है शुद्ध गेरिका, इसके भी बहुत सारे फायदे हैं दांतों के लिए और कहीं ना कहीं इसकी वजह से इसका रंग भी जो है वो कुछ इस तरह देखने को मिलता है, जैसा कि आप वीडियो के स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। देखिए, मुंह में छाले हो जाते हैं यानी माउथ अल्सर, गम बॉयल्स, मसूड़ों में फोड़े वगैरह हो जाते हैं, मसूड़ों में सूजन, ब्लीडिंग डिसऑर्डर, उन सभी में ये काफी बढ़िया काम करता है। आपके मसूड़ों को मजबूत करता है और साथ ही साथ ये कूलिंग इफेक्ट भी देता है। दोस्तों, इसके अलावा इसमें तेजोवती, कासनी, सुंठी, सुगंधित द्रव्य, इस प्रकार से इसमें बेहद बेहतरीन ingredients है वो डाले गए हैं। दोस्तों, इन सभी ingredients के बारे में जानने के बाद जो इसमें डाले गए हैं, ये दांतों की हेल्थ के लिए, मसूड़ों की हेल्थ के लिए बहुत ही फायदेमंद है। यानी अगर ओवरऑल बात करूं इस dabur lal dant manjan की, तो ये आपकी मसूड़ों को मजबूत करता है, दांत दर्द को रोकने में मदद करता है, सड़न से लड़ने में सहायक है, रोगाणु और बैक्टीरिया से लड़ने में मदद करता है, लंबे समय तक आपको फ्रेश फील करवाता है, दांतों की अच्छे से सफाई होती है और साथ ही दांतों की झनझनाहट को दूर करने में भी मदद करता है। तो इस प्रकार से आपको इसके फायदे जो हैं वो देखने को मिलते हैं। यानी कुल मिलाकर ये एक बढ़िया प्रोडक्ट है, आप इसका इस्तेमाल है वो जरूर करके देखें। दोस्तों, अगर बात करें कि आपको इसे कैसे इस्तेमाल करना है, तो देखिए, सबसे पहले आप पानी से कुल्ला करें, उसके बाद थोड़ा lal dant manjan हथेली पर लें, उसके बाद उंगली की मदद से इससे अपनी दांतों और मसूड़ों की अच्छे से मालिश करें। देखिए, आप चाहें तो ब्रश का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और बाद में आप पानी से अच्छी तरह कुल्ला करें। दोस्तों देखिए, इसके बेहतर परिणाम के लिए सुबह और शाम यानी दिन में दो बार आप इसको इस्तेमाल है वो कर सकते हैं। इसका आपको काफी बढ़िया रिजल्ट जो है वो देखने को मिलेगा। दोस्तों, अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की, तो इसका कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है। ये एक नेचुरल तरीके से बनाया गया प्रोडक्ट है। दोस्तों देखिए, दांतों को अच्छे से ख्याल रखने के लिए मैं आपको कुछ जरूरी बातें भी बताना चाहूंगा। देखिए, दिन में दो बार दांत अवश्य साफ करें, सुबह उठने के बाद और रात को सोने से पहले। कुछ भी खाने के बाद कुल्ला जरूर करें। देखिए, कुछ लोग खाने के बाद कुल्ला करना है वो भूल जाते हैं, जिससे दांतों में सड़न होने लगती है। तो कुल्ला आप जरूर करें खाने के बाद, इससे दांतों में सड़न नहीं होगी। देखिए, स्मोकिंग, पान मसाला का सेवन है वो ना करें। देखिए, हेल्दी फूड लीजिए, हरी सब्जियां वो फलों का सेवन है वो ज्यादा से ज्यादा करें। तो इन सब बातों को आप जरूर फॉलो करें, जिससे आपके दांत जो हैं वो स्वस्थ रहेंगे और आप इस dabur lal dant manjan के और भी भरपूर फायदे हैं वो ले पाएंगे। तो दोस्तों, ये थी dabur lal dant manjan के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। देखिए, अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो इस dabur lal dant manjan को लेकर, तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.